अस्सलाम वालेकुम, welcome है आप सबको इस YouTube channel Kashmir student updates official YouTube channel में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, Cluster University, Kashmir University या इस्लामिया कॉलेज में कौन बेस्ट है यूजी डिग्री के लिए या यूजी ऑनर्स डिग्री के लिए। फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करेंगे जो 2021 तक student simple BA, BSc, BCom simple degree करते थे और यूजी ऑनर्स डिग्री करते थे, बट ये सब सिस्टम अब ख़त्म हुआ है। अब एनईपी की वजह से जो 2022 से पहले यूजी सिंपल डिग्री में थ्री मेन सब्जेक्ट्स होते थे और ऑनर्स में सिर्फ एक ही मेन सब्जेक्ट होता था, बट यहाँ पे सारा कुछ चेंज हुआ है। अब सिंपल डिग्री करने के लिए आपको एक मेन सब्जेक्ट चूज़ करना है, बाकी एज ए माइनर चूज़ करने हैं। और ऑनर्स जिस तरह होता था इसमें एक मेन सब्जेक्ट चूज़ करना पड़ता था और बाकी उसी के रिलेटेड सब्जेक्ट्स होते थे, बट एनईपी की वजह से अब ऑनर्स के लिए भी अब सिक्स्थ सेमेस्टर तक कंबाइंड सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं, जिस तरह सिंपल डिग्री में है। अब ये, अब जो यूजी ऑनर्स डिग्री है वो फोर इयर्स का होगा और सिंपल डिग्री के लिए आप, सिंपल ग्रेजुएशन के लिए आप थ्री इयर्स के बाद ही एग्जिट कर सकते हैं। और जो ऑनर्स डिग्री होता था 2022 से पहले वो कुछ ही कॉलेजेस में होता था, बट एनईपी की वजह से अब three plus one UG degree हर किसी कॉलेज में होगा। UG degree and UG honours degree के लिए कौन बेटर रहेगा, कौन बेस्ट है, Cluster University, Islamia college या Kashmir University affiliated college. First हम बात करेंगे Cluster University. मैं Cluster University को यूनिवर्सिटी ही नहीं मानता हूँ। जिस तरह Kashmir University का मेन कैंपस है उस तरह Cluster University नहीं है। Cluster University का एक ऑफिस है गोगजी बाग में। Cluster University असल में फाइव कॉलेजेस का एक ग्रुप है और भी दो एफिलेटेड कॉलेजेस है और ये सभी जो कॉलेजेस है ये सिर्फ श्रीनगर डिस्ट्रिक्ट में है। और Kashmir University के जो एफिलेटेड कॉलेजेस है वो हर किसी एक तहसील में है, हर किसी डिस्ट्रिक्ट में दो दो तीन तीन चार चार कॉलेजेस है। Cluster University के जो कॉलेजेस है उसमें भी अब जो है three plus one UG degree होगा और के you affiliated colleges में भी। अब कुलगाम से, अनंतनाग से, शोपियान से, बारामूला से, कुपवाड़ा से, बडगाम से या बांडीपोरा से कोई स्टूडेंट, कोई साइंस स्टूडेंट या आर्ट स्टूडेंट जाएगा यूजी डिग्री करने के लिए Cluster University के कॉलेजेस में, तो उसका मतलब वो फैशन के लिए पढ़ रहा है, वो लोगों के दिखावे के लिए पढ़ रहा है। हाँ, वो south Kashmir and north Kashmir के students, science students cluster university जा सकते हैं जो कि नीट की कोचिंग कर रहे हैं श्रीनगर में। अब यहाँ पे स्टूडेंट्स का एक और कंफ्यूजन है, Cluster University में Kashmir University से जल्द डिग्री कंप्लीट होता है। अब ऐसा नहीं है, अब सभी यूनिवर्सिटीज़ को यूनिफॉर्म एकेडमिक कैलेंडर पे चलना है जो कि हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट ने फ्रेम किया है। अब सभी यूनिवर्सिटीज़ में एक साथ एडमिशन हो, होंगे, एक साथ एग्जाम्स होंगे और एक साथ डिग्रीज कंप्लीट होंगे।
आपके डाउट्स क्लियर करने के लिए यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि Kashmir University UG second semester का exam cluster university UG second semester batch 2021 से पहले ही कंप्लीट होगा। ऐसी बात नहीं है कि Kashmir University में ज़्यादा टाइम लगता है, वो कोविड नाइन्टीन के वजह से हुआ था कि डिग्रीज़ जो थी तीन साल की वो फोर ईयर्स में कंप्लीट होता था, बट अब से ऐसा नहीं होगा क्योंकि अब सभी यूनिवर्सिटीज़ को गवर्नमेंट के रूल्स पे चलना है, यूजीसी के गाइडलाइंस पे चलना है। एक और अहम बात, Kashmir University एफिलिएटेड कॉलेजेस के रिलेटेड, वहाँ पे अबाउट 90% जो सब्जेक्ट्स है उनका यहाँ पे डायरेक्ट एडमिशन होगा इस साल, कोई मेरिट नहीं होगा। बाकी जो सब्जेक्ट्स है जिनमें लिमिटेड नंबर ऑफ सीट्स होते हैं उनका यहाँ पे मेरिट बेस्ड सिलेक्शन होगा, वो भी कॉलेजेस पे डिपेंड है। बाकी आप इंटीग्रेटेड कोर्सेज के लिए जो है Cluster University या इस्लामिया कॉलेज जा सकते हैं। Cluster University में लगभग 15 कोर्सेज में जो है इंटीग्रेटेड कोर्स, इंटीग्रेटेड डिग्री होता है और इस्लामिया कॉलेज में 3 इंटीग्रेटेड कोर्सेज अवेलेबल है, वहाँ पे आप जा सकते हैं। क्योंकि Kashmir University एफिलिएटेड कॉलेजेस में इंटीग्रेटेड कोर्सेज नहीं होते, उसका जो मेन रीज़न है वो मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया था कि इसका जो मेन रीज़न है वो है Kashmir University मेन कैंपस में जो है 44 कोर्सेज में पीजी होता है, यही एक रीज़न है, इसीलिए Kashmir University एफिलिएटेड कॉलेजेस में जो है इंटीग्रेटेड कोर्सेज नहीं होते। एक और यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात है Kashmir University UG admissions के हवाले से, बाकी यूनिवर्सिटीज़ की तरह आपको 500 रुपीज़ रजिस्ट्रेशन फ़ी नहीं भरना होगा। Kashmir University एफिलिएटेड कॉलेजेस में जो रजिस्ट्रेशन है वो बिल्कुल फ्री है। यहाँ पे मैंने तमाम चीज़ों को कंपेयर किया है, अब आपकी मर्ज़ी है कौन बेस्ट रहेगा आपके लिए। सो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं और किसी नए वीडियो में, तब तक दीजिए इजाज़त, खुदा हाफिज़।